आपके अपने चैनल आपके लोग उमीद करते हूं बहुत ही मज़े में होंगे आपके साथ रेस्पी शेयर करने वाली हूं कि यह के कोफते बनाने में बहुत यह स्वाधिस्ट बहुत सिंपल लेकि बहुत यह टेस्ट्री है रोग जब दाल और चावल डेली के चीज़े खाक सप्रिग ऑन्यन को माने चीज़े बनाने के लिए मैंने लिए हम गीया उसको मैंने कदके लिए और मैंने लिए हम कर लिया मंने च़्ाटज च्प्रिंगान राइं अपर उसुप Happsen साथ राण उसको भी बारिक हम ऑले 5ग बड़न तो सबसे पहले हमने घीए को हाथों से प्रेस करके उसका एक्स्रा वॉटर जो है वो निकाल देना है और इसके बाद मैंने इसमें 500 ग्राम जो है तकरीवन बेसं का यूज किया है आदा चमचिंग से बहुत इचा टेस्ट राता है और स्प्रिंग अनियन जो हम इसके अंदर यूज करने वाले जो थोड़े से कट करके रखे तो इसका लोक आता है खाने में और देखने में भी तो उसके बाद हम मसाली एड करेंगे आदाच जमच अल्दी पावडर एक चमच लालमेश पावडर और नमक स्वाद के नुसार इसको बहुत इची तरीके से मिक्स कर दे करेंगे मीडियम फ्लेम पे फ्राइए करेंगे हम इसको गोल्डन ब्राउन तक यह अच्छी तरीके से अंदर तक सिक जाए तो यहां पर आप देख सकते इस तरीके से इसके हम पकोड़े बनाके निकाल लेंगे और उसके बाद जो लेफ्ट ओवर ऑईल बचेगा उसी के अ मैंने कट करके रखा हुआ था वह इसके अंदर डाल दोंगे मीडियम फ्लेम पे इसको हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राइए करेंगे बूनेंगे एच्छी तरीके से तो क्योंकि हम ने इसमें प्याज का ज्यादा यूज किया है प्याज और लैसुन का इसी से इसकी ग्रेवी बनती है बहुत ज़्यादा टेस्टरी बनती है तो एक बर आप इस तरीके से इस रेस्पी को जरूर ट्राइए कर रहे हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं से तीन मिट में और चलाओंगी और इसके बाद फिर हमें के करके सिंदर सारे मसाली आड़ करेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं बुनने के पाद बहुत ही प्यारा सा इसका कलर और बहुत ही पैरिसी की खुश्बू आएगी लैसुन की यद्रकी और जो हमने स्प्रिंग अनियन जो इसके बहुत ही पैरी से खुश्बू आती हैं जो हमारी भूक को बहुत ज़्यादा बढ़ा देती हैं तो यहां पर मसाले आड़ कर लेंगे नमक स्वाद की नुसार आदा चमच हल्दी पाउडर आदा चमच लाल मिर्च पाउडर और आदा चमच कश्मीरी लाल है तक कि इसकी ग्रेवी जो है वो बहुत ही मज़ेदार बने तो दो मिनिट के बाद देखें इसका कुछ इस तरीके का लोक आएगा तो इसके अंदर मैंने तक कि मसाले ची तरीके से पक जाए तो जो हमने घीये को निचोड के जो इसका वाटर निकाला था एक्सरा पानी व मनकरत जल्दी से बन जाए रेस्पी और जल्दी से खाने को मिले तो यह आप देख सकते हैं मसाला बहुत इची तरीके से भून गया है तियार हो गया है तो बस अब हम इसके अंदर जो है पानी को एड़ करेंगे तो यहां पर मैंने डेड़ गिलास पानी का यूज किया है कि इसकी बहुत प्यारी से ग्रेवी तयार हो ग्रेवी जो होती है वह मेन पार्ट होती है ग्र्यूघ अच्छा लगाओगे तो बहुत यह दा टेस्टी बनती है तो यहां पर देख सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से उबाल आजाएगा उसके बाद जो हमने पकॉड़ तो मैं दिखाती हूं आपको पांच मिट के बाद इसका फाइनल लोक तब तक आपको कनेक्ट चोटा सा काम कि अगर चैनल पर नहीं आया है तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और जितना ज्यादा हो सके उतना इस वीडियो को और इस चैनल को शेर कीजिए और अपना सपोर्ट हमारे साथ बनाए रखें तो यह आप देख सकते हैं कोफते का फाइनल लुक बहुत तेस्टी लग है और इसकी ग्रेवी इसकी तिकनेस आप देख सकते हैं एक बन इस रेस्पी को जरू ट्राइक करें और अपना फीट्बग में जरू शेय करें कि आपको यह रेस्पी कैसी लगी है पहुत टेस्टी स्वाधिस्ट और हम इसे राइस और चपाती के साथ खाने वाले हैं तो जाएं आप भी और टेस्ट करें बताएं आपको यह रेस्पी कैसी लगी है तो जब तक आप इस रेस्पी को टेस्ट करते हैं तब तक मैं करती हूं दूसरी और नई रेस्पी के तैयारी तो मिलती हूं बहुत जल्दिक नई और प्यारी सी रेस्पी के साथ तब देके वेटन वॉच्छ यम्यम्य न्यू रेसिपी आर्चेस वर्ण